हेलो दोस्तों, मैं अमर पटेल आपको फार्म पावर टेस्ट सीरीज लेकर आया हूं आपके लिए। भारत, देखिए सीरीज में पहला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक प्रयोग की जाने वाली सर्वाधिक प्रयोग की जाने वाली शक्ति कौन सी है? भारत में सर्वाधिक प्रयोग की जाने वाली शक्ति कौन सी है? जिनमें आपका ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है आपका मानव शक्ति, सेकंड है ट्रैक्टर शक्ति, और थर्ड ऑप्शन है आपका बैल शक्ति, और फोर्थ ऑप्शन ऑप्शन है सूर्य शक्ति। तो भारत में सर्वाधिक प्रयोग की जाने वाली शक्ति जो आपकी होती है वो मानव शक्ति होती है। इसी टाइप में आपका एक क्वेश्चन और पूछ सकता है कि भारत में सर्वाधिक मशीन शक्ति का प्रयोग कौन, किस, मतलब कौन सी शक्ति की जाती है, तो तब आप बता सकते हैं ट्रैक्टर शक्ति। वैसे मानव शक्ति ही सर्वाधिक प्रयोग की जाती है भारत में। सेकंड क्वेश्चन है आपका, कर्षण कार्य किसे कहते हैं? कर्षण कार्य किसे कर कहते हैं, अर्थात ट्रैक्टिव वर्क्स किसे कहते हैं? ट्रैक्टिव वर्क्स आपका कर्षण कार्य कार्य किसे कहते हैं, जिसमें से ऑप्शन नंबर वन है पानी उठाना, चारा काटना, दाल दलना या बुआई करना। इसमें से कर्षण कार्य आपका होता है बुआई करना। स्थिर कार्य, स्टेशनरी वर्क किसे कहते हैं? स्टेशनरी वर्क में पहला ऑप्शन है निराई गुड़ाई, ओसाई, बोझा ढोना, बिजली उत्पन्न करना। बोझा ढोना, बिजली उत्पन्न करना। इनमें से कौन सा स्थिर कार्य होता है, स्टेशनरी वर्क होता है? तो इसमें आपका इसमें आपका स्टेशनरी वर्क होता है बिजली उत्पन्न करना। भारत में कितनी जनसंख्या पर कृषि निर्भर है? इस टाइम में भारत में कितनी जनसंख्या पर, भारत की कितनी जनसंख्या कृषि पर निर्भर है? ये आपका चौथा क्वेश्चन है कि भारत में कितनी जनसंख्या कृषि पर निर्भर है। तो भारत में पैंसठ परसेंट जनसंख्या कृषि पर निर्भर है, जिसमें से ऑप्शन आपका पहला है पचास परसेंट, दूसरा है पैंसठ परसेंट, तीसरा है अस्सी परसेंट और चौथा है नब्बे परसेंट, जिसमें आपका पैंसठ परसेंट जनसंख्या कृषि में, कृषि पर निर्भर है। पांचवा क्वेश्चन, साधारण मनुष्य की अश्वशक्ति कितनी होती है? साधारण मनुष्य की अश्वशक्ति कितनी होती है?
ऑप्शन नंबर एक point zero zero one, option number two zero zero point one, option number three point zero five, option number four point five. तो साधारण मनुष्य की अश्वशक्ति कितनी होती है? सेकंड ऑप्शन है आपका ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट वन, जहाँ पर आगे ज़ीरो लगने का कोई मतलब नहीं होता, इसलिए ज़ीरो पॉइंट वन हम कह सकते हैं। सिक्स ऑप्शन है आपका, सामान्यतः बैलों की अश्वशक्ति कितनी होती है? सामान्यतः बैलों की अश्वशक्ति कितनी होती है? तो आपका ऑप्शन नंबर वन है point six, option number two है पॉइंट ज़ीरो फाइव और ऑप्शन नंबर थ्री है आपका point two five, option number four है आपका पॉइंट फाइव। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसमें आपका पॉइंट फाइव। एक बैल एक दिन में कितनी अश्वशक्ति कार्य सक, कर सकता है? एक बैल एक दिन में कितनी अश्वशक्ति से कार्य कर सकता है? ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन है। इसमें ऑप्शन है दो सही एक बटा दो, दूसरा ऑप्शन है एक सही एक बटा दो, तीसरा ऑप्शन है एक बटा दो और चौथा ऑप्शन है तीन बटा दो। तो इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा एक बटा दो। क्वेश्चन नंबर आठ, पशु अपने भार का कितना भाग कार्य कर सकता है? पशु अपने भार का कितना भाग कार्य कर सकता है? इसमें पहला ऑप्शन है आपका एक बटे बारह, दूसरा ऑप्शन है एक बटे पाँच, तीसरा ऑप्शन है आपका एक बटे आठ और चौथा ऑप्शन है आपका एक बटे दस। तो इसमें चौथा ऑप्शन आपका सही होगा, पशु अपने भार का यानी अपने वजन का एक बटा दसवां भाग कार्य कर सकता है। घोड़े की अश्वशक्ति कितनी होती है? घोड़े की अश्वशक्ति कितनी होती है? पॉइंट फाइव फाइव से लेकर पॉइंट एट फाइव पहला ऑप्शन, पॉइंट टू फाइव से लेकर पॉइंट फाइव फाइव दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है आपका पॉइंट सिक्स फाइव से point one point two five, ये है आपका तीसरा ऑप्शन। और चौथा ऑप्शन है पॉइंट एट फाइव से पॉइंट वन पॉइंट, चौथा ऑप्शन ऑप्शन है आपका पॉइंट एट फाइव से वन पॉइंट फाइव जीरो। तो इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा पॉइंट सिक्स फाइव से वन पॉइंट टू फाइव।
आपका अगला दसवां क्वेश्चन है, डीजल इंजन की क्षमता कितनी होती है? डीजल इंजन की क्षमता कितनी होती है? इकतीस से सैंतीस परसेंट पहला ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है आपका पच्चीस से तीस परसेंट और थर्ड ऑप्शन है आपका तीस से पैंतीस परसेंट, फोर्थ ऑप्शन है आपका पैंतीस से चालीस परसेंट। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही होगा इकतीस से सैंतीस percent. Next question, next question है आपका पेट्रोल इंजन की क्षमता कितनी होती है? अभी पिछला क्वेश्चन आपका था डीजल इंजन की क्षमता कितनी होती है, अब पेट्रोल इंजन की क्षमता कितनी होती है? फर्स्ट ऑप्शन है आपका 20 से 25 परसेंट, सेकंड ऑप्शन है आपका पच्चीस, पंद्रह से बीस परसेंट, सेकंड ऑप्शन है आपका पंद्रह से बीस परसेंट और थर्ड ऑप्शन है आपका पच्चीस से इकतीस परसेंट और फोर्थ ऑप्शन है आपका तीस से पैंतीस परसेंट। थर्ड ऑप्शन है आपका तीस से पैंतीस परसेंट। तो इसमें हमारा सही होगा पच्चीस से इकतीस परसेंट होती है जो पेट्रोल इंजन की क्षमता होती है। बारहवां क्वेश्चन है आपका, कौन सी ट्रैक्टर भारत में नहीं बनाई जाती है या कौन सा ट्रैक्टर भारत में नहीं बनता है? तो जिसमें पहला ऑप्शन है आपका आयसर, दूसरा ऑप्शन है जोश, तीसरा ऑप्शन है फोर्ड और चौथा ऑप्शन है आपका टी एस जी। तो इसमें आपका चौथा ऑप्शन सही होगा, ये भारत में नहीं बनाई जाती, ये अमेरिकन कंपनी है टी एस जी। तेरहवां, तेरहवां क्वेश्चन आपका है, भारत में एक हजार हेक्टेयर पर कितने ट्रैक्टर हैं? भारत में एक हजार हेक्टेयर भूमि पर कितने ट्रैक्टर हैं? ये आपका तेरहवां क्वेश्चन है, जिसमें से आपका ऑप्शन है पहला पंद्रह, सत्रह, सोलह, अठारह। तो इसमें आपका ऑप्शन तीसरा सही होगा, सोलह। भारत में एक हजार हेक्टेयर भूमि पर सोलह ट्रैक्टर इस समय प्रेजेंट टाइम में मौजूद हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह आपका, विश्व में एक हजार हेक्टेयर पर एक हजार हेक्टेयर पर कितने ट्रैक्टरों की संख्या है? विश्व में एक हजार प्रति हेक्टेयर पर कितने ट्रैक्टर की संख्या है? एक हजार हेक्टेयर पर कितने ट्रैक्टर की संख्या? ऑप्शन नंबर एक, सत्रह, बीस, इक्कीस, उन्नीस। तो ऑप्शन नंबर आपका चौथा सही होगा, उन्नीस ट्रैक्टर। पूरे विश्व में उन्नीस ट्रैक्टर हैं, एक हजार हेक्टेयर भूमि पर हैं।
पंद्रहवा क्वेश्चन है आपका, दसवीं पंचवर्षीय योजना में कितने किलोवाट प्रति हेक्टेयर विद्युत शक्ति मिलती थी? दसवीं पंचवर्षीय योजना में कितने किलोवाट प्रति हेक्टेयर विद्युत शक्ति मिलती थी? तो ऑप्शन नंबर एक है आपका पॉइंट सेवन थ्री किलो वाट प्रति hectare, one point seven three kilowatt प्रति हेक्टेयर या one point seven five kilowatt प्रति हेक्टेयर, और चौथा ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा one point seven three kilowatt प्रति हेक्टेयर। को सोलहवां क्वेश्चन है आपका, आगामी वर्ष 2020, ये करंट का क्वेश्चन है और ये पूछ सकता है आपका, आगामी वर्ष 2020 से 21 में कितने किलोवाट प्रति हेक्टेयर विद्युत शक्ति को बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है? 20, यानी अभी तो आपका 18 चल रहा है और 19, उसके बाद 20, 20 से 21, 21 के बीच में, वर्ष 20 से 21 के बीच में कितने किलोवाट प्रति हेक्टेयर विद्युत शक्ति बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है? तो आपका ऑप्शन है पहला तीन किलोवाट प्रति हेक्टेयर, चार किलोवाट प्रति हेक्टेयर, दो किलोवाट प्रति हेक्टेयर, या चौथा ऑप्शन है एक दशमलव सात पाँच किलोवाट प्रति हेक्टेयर। तो इनमें से आपका सी ऑप्शन सही होगा, दो किलोवाट प्रति हेक्टेयर। सत्रहवां क्वेश्चन है आपका, पवन चक्की कुल कितने मीटर तक पानी निस्सरण कर सकती है? पवन चक्की कुल कितने मीटर तक पानी निस्सरण कर सकती है? तो आपका ऑप्शन है पहला दस, दस मीटर तक, दूसरा ऑप्शन है तेरह मीटर तक, तीसरा ऑप्शन है चौदह मीटर तक और चौथा ऑप्शन है पंद्रह मीटर तक। तो आपका चौथा ऑप्शन सही होगा पंद्रह मीटर तक। पवन चक्की कितनी गहराई तक पानी उठा सकता है? पवन चक्की कितनी गहराई तक पानी उठा सकता है? ऑप्शन नंबर ए छह मीटर तक, ऑप्शन नंबर बी आठ मीटर तक, ऑप्शन नंबर सी सात मीटर तक, ऑप्शन नंबर डी पाँच मीटर तक। तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा आठ मीटर तक।
अभी पिछला क्वेश्चन आपने देखा था कि पवन चक्की कुल कितने मीटर तक पानी का निस्सरण कर सकता है। तो पवन चक्की जो गहराई होती है वो आठ मीटर तक पानी ऊपर ऊपर उठा सकता है और सात मीटर ऊंचाई तक फेंक सकता है, यानी कि कुल कितना मीटर हुआ? पंद्रह। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही हुआ था, तो हमने बताया था पिछले क्वेश्चन में। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपका, वायु की कितनी गति पर पवन चक्की चलती है? वायु की कितनी गति पर पवन चक्की चलना प्रारंभ कर देती है, ऐसा आप कह सकते हैं, या कितनी गति पर चलती है। तो वायु की कितनी गति पर पवन चक्की चलना प्रारंभ कर देती है, इसका ऑप्शन है 12 किलोमीटर प्रति आवर, बी ऑप्शन है 11 किलोमीटर प्रति आवर, सी ऑप्शन है 10 किलोमीटर प्रति आवर और डी ऑप्शन है आपका 9 किलोमीटर प्रति आवर। तो इसका ऑप्शन उन्नीसवें का क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, 10 किलोमीटर प्रति आवर। क्वेश्चन नंबर बीसवां, वायु की कितनी अधिक शक्ति पर पवन चक्की कार्य करना बंद कर दे, कर देती है? वायु की कितनी अधिक शक्ति पर पवन चक्की कार्य करना बंद कर देती है? ऑप्शन नंबर ए इकतीस किलोमीटर प्रति आवर, ऑप्शन नंबर बी तीस किलोमीटर प्रति आवर, ऑप्शन नंबर सी पैंतीस किलोमीटर प्रति आवर और ऑप्शन नंबर डी पच्चीस किलोमीटर प्रति आवर। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन आप हमें कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप हमें बता सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मैं इसलिए देता हूँ कि ताकि आप ये लगे कि आप हमारा वीडियो प्रॉपरली देख रहे हैं या नहीं। तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा इस क्वेश्चन के आंसर का। तो ये क्वेश्चन आपका एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूँ। वायु की कितनी अधिक शक्ति, वायु की कितनी अधिक शक्ति पर पवन चक्की कार्य करना बंद कर देती है? ऑप्शन है आपका 31 किलोमीटर प्रति आवर, बी ऑप्शन है आपका 30 किलोमीटर प्रति आवर और सी ऑप्शन है आपका 35 किलोमीटर प्रति आवर, डी ऑप्शन है आप है आपका 25 किलोमीटर प्रति आवर। ओके, थैंक यू दोस्त।